हमने अक्सर फिल्मों में देखा है कि एक जुल्मी बाप रहता है और एक बेचारा उसकी बेटी का प्रेमी, जिसको वो बाप मरवा देता है और किसी को कुछ पता नहीं चलता। ये तो हो गई फिल्मी बातें, और इस फिल्मी वाला एग्जाम्पल देने का मतलब तो आप समझ ही गए होंगे। जी हाँ, ये वारदात असल में भी हुआ है, बस कहानी में थोड़ा चेंज है। चेंज ये है कि यहाँ पिताजी का अपराध पकड़ा गया है, वो भी चार महीने बाद। नमस्कार, स्वागत है आपका जनता जंक्शन में और मैं हूं आपके साथ सृष्टि श्रीवास्तव। भोपाल में एक पिता ने अपनी बेटी के प्रेमी को करंट देकर मार डाला। इस वारदात को अंजाम देने के लिए पिता ने बहुत प्लानिंग की थी ताकि वो पकड़ा ना जाए, लेकिन वो पकड़ा गया। भोपाल पुलिस ने बताया कि युवक का नाम धर्मेंद्र बताया जा रहा है। उसकी लाश पुलिस को उनतीस अगस्त को गूंगा इलाके में उसकी मोटरसाइकिल के पास बुरी तरह झुलसी हुई मिली थी। जहां पर युवक की लाश मिली थी वहां ऐसा लग रहा था कि आकाशीय बिजली गिरी और उसी करंट के झटके के चपेट में युवक आ गया और उसकी मौत हो गई। यहां तक कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट से भी यही लग रहा था कि युवक की मौत करंट लगने की वजह से हुई है। और क्योंकि उस वक्त तेज बारिश का मौसम भी था, जिस कारण से पुलिस ने इस बात को मान लिया, लेकिन तब भी पुलिस ने जांच जारी रखी क्योंकि युवक की एक मुट्ठी बंद थी और मोटरसाइकिल चलाते वक्त मुट्ठी बंद रहना संभव नहीं था। पुलिस ने एक और बात पर गौर किया कि धर्मेंद्र शहर के दूसरे कोने में स्थित शाहपुरा के एक शॉपिंग मॉल में काम करता था, तो वो मौत वाले दिन गूंगा इलाके में क्या कर रहा था? तब पुलिस ने युवक के घर वालों से पूछताछ की। पूछताछ में पता चला कि गूंगा इलाके में रहने वाली किसी लड़की से धर्मेंद्र का मेलजोल था। तब पुलिस की नजर लड़की के पिता रईस खान पर पड़ी। उसी के बाद पता चला कि उसी ने युवक की हत्या की है। पुलिस के मुताबिक रईस खान को धर्मेंद्र और उसकी बेटी का प्रेम संबंध में रहना बिल्कुल पसंद नहीं था। रईस को पता था कि उसकी बेटी और धर्मेंद्र किस जगह पर कब कब मिलते हैं, तो उसने प्लान बनाया और जानबूझकर ऐसा दिन चुना जिस दिन बारिश हो रही थी, ताकि सबको लगे कि युवक की मौत बिजली गिरने के कारण हुई है। रईस ने पहले धर्मेंद्र पर पत्थर से वार किया और फिर हाई टेंशन लाइन से बिजली के झटके दिए, जिससे धर्मेंद्र की मौत हो गई। और फिर उसकी लाश को मेन रोड पर लाकर उसकी मोटरसाइकिल के पास फेंक दिया। पुलिस ने रईस खान को धर्मेंद्र की हत्या के आरोप में गिरफ्तार कर लिया है। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। इसी के साथ देखते रहिए जनता जंक्शन। हमें YouTube पे सब्सक्राइब करें, Facebook पे लाइक करें, Twitter पे फॉलो करें। और अगर आप चाहते हैं कि हम इस तरह बेबाक अंदाज में पत्रकारिता करते रहें तो स्क्रीन पर दिख रही डिटेल्स पे डोनेशन दें। धन्यवाद।